तो इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं एक से लेकर इकतीस दिसंबर तक बनने वाले most important Haryana current affair के क्वेश्चनों को। तो इस वीडियो में मैंने सिर्फ इम्पोर्टेंट सत्तर क्वेश्चन ही शामिल किए हैं। अगर आपने पूरे महीने हमारी वीडियो नहीं देखी है और ये वीडियो आप देख लेंगे तो लगभग आपके एग्जाम्स में से जो क्वेश्चन है इनमें से आ जाएंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल पर पिछले Haryana Current Affairs के क्वेश्चन की जो Pdf हैं उन्हें भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके हमारी पिछली सभी वीडियो भी देख सकते हैं। तो जो बाय करने का तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने डिस्क्रिप्शन में सभी Pdf के लिंक दिए हुए हैं, आप चाहें तो वहाँ पर जाकर बाय कर सकते हैं, या फिर आप अगर वहाँ से आपको बाय करना नहीं आता है तो आपके पास कोई भी ऐप है जिस प्रकार से पेटीएम, गूगल पे या फ़ोन पे, उसके द्वारा आपको ये कोड स्कैन कर लेना है और जितने महीने की आपको Pdf चाहिए उतने रुपए आपको पे कर देने हैं और उसका स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर सेंड कर देना है, जिसके बाद जो Pdf फाइल है वो हम आपको सेंड कर देंगे। और जो रेट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक महीने की पंद्रह रुपये, छः महीने की चालीस रुपये और एक साल की साठ रुपये है। तो इन्हें रिवीजन करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि अब ग्राम सचिव का और हरियाणा पुलिस का दोनों को एग्जाम्स हरियाणा के अंदर आ रहे हैं, तो कभी भी ये एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो सकते हैं। तो अगर आप इन्हें क्रैक करना चाहते हैं तो इन्हें बाय करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आप फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वीडियो देख सकते हैं, सभी वीडियो अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियो के लिंक दिए हुए हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। तो पहला प्रश्न है, हरियाणा सरकार के द्वारा हरियाणा भवन का निर्माण कहाँ पर करवाया जा रहा है? तो ये करवाया जा रहा है गुजरात के अंदर। गुजरात में नर्मदा नर्मदा नदी के किनारे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के निकट लगभग अट्ठाईस एकड़ भूमि भूमि में स्थापित किए जा रहे एक भारत श्रेष्ठ भारत कॉम्प्लेक्स में हरियाणा सरकार हरियाणा भवन का निर्माण करेगी। हरियाणा भवन की वास्तुकला कुछ इस तरह की होगी जिससे दर्शकों को दूर से पता लग जाएगा कि यह बिल्डिंग हरियाणा की है। इस भवन की दीवारों पर गीता के श्लोक भी लिखे जाएंगे। यहाँ धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र का संबंध द्वारिका से दर्शाया जाएगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पिछले साल हरियाणा भवन की आधारशिला रखी थी, लेकिन कोरोना की वजह से वहां उम्मीद के मुताबिक काम नहीं हो पाया था, तो जल्द ही वहां पर यह काम शुरू किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा में प्रदेश की पहली संयुक्त फूड व ड्रग टेस्टिंग लैब कहां पर खोलने की स्वीकृति मिली है? तो ये स्वीकृति मिली है पंचकुला के अंदर। सरकार के द्वारा पंचकुला में बाईस करोड़ रुपए की लागत से प्रदेश की पहली संयुक्त फूड व ड्रग टेस्टिंग लैब खोलने की स्वीकृति प्रदान की गई है। राज्य के प्रत्येक जिले में वृद्ध आश्रमों का निर्माण किया जाएगा। सरकार सबका साथ सबका विकास तथा पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अंत्योदय पथ पर चलते हुए समाज के अंतिम व्यक्ति तक जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ पहुंचा रही है। नशे पर रोक लगाने के लिए हर जिले में नशा मुक्ति केंद्र भी स्थापित किए जाएंगे।
इसके बाद है हरियाणा में योग को स्कूल के पाठ्यक्रमों में कब से शामिल किया जाएगा? तो ये शामिल किया जाएगा एक अप्रैल सन 2021 से। हरियाणा में योग को स्कूल पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। स्कूलों में अगले साल एक अप्रैल 2021 से इसकी नियमित कक्षाएं भी लगनी शुरू हो जाएंगी। हरियाणा के सभी सरकारी स्कूलों में नए शैक्षणिक स्तर से योग को पाठ्यक्रम में शामिल कर अनिवार्य या वैकल्पिक विषय के रूप में पढ़ाया जाएगा। इसके लिए स्कूल शिक्षा विभाग ने समिति बनाई है। पाठ्यक्रम में शारीरिक शिक्षा की तर्ज पर थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल सामग्री शामिल होगी। योग गुरु बाबा रामदेव ने आगामी शैक्षणिक सत्र से योग को एक अलग विषय के रूप में स्कूल पाठ्यक्रम में शामिल करने के लिए प्रदेश सरकार की भी सराहना की है। इसके बाद है हाल ही में किस शहर में दुनिया की सबसे तेज चलने वाली सीटी स्कैन मशीन लगाई गई है? तो ये लगाई गई है चंडीगढ़ के अंदर। यह state of the art CT scan के नाम से जानी जाती है। यह सोमाटोम फोर्स नामक कंपनी की ओर से बनाई गई है। यह सिंगल हार्ट बीट के अंदर काम करती है। इसकी खासियत यह है कि यह मरीजों को किसी भी बीटा ब्लॉकर्स की आवश्यकता के बिना उनकी हृदय गति को कम कर सकती है। पीजीआई चंडीगढ़ ने दुनिया की सबसे तेज़ी से काम करने वाली सीटी स्कैन मशीन खरीदी है। यह मशीन दो मिनट में ही कई मरीजों का सीटी स्कैन कर देगी। इसके बाद है भारत और इजराइल के सहयोग से हरियाणा के किस जिले में प्रदेश के पांचवें बागवानी उत्कृष्टता केंद्र का शिलान्यास किया गया? तो ये किया गया भिवानी में। भारत और इजराइल के सहयोग से हरियाणा के भिवानी जिले में प्रदेश के पांचवें उत्कृष्टता केंद्र का शिलान्यास किया गया है। हरियाणा के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री जयप्रकाश दलाल की मौजूदगी में भारत में इजराइल के राजदूत डॉक्टर रोन मलका ने गांव गिगनाऊ में साठ सवा आठ करोड़ की लागत से बनने वाली बागवानी उत्कृष्टता केंद्र का भूमि पूजन कर आधारशिला रखी है। इस अवसर पर डॉक्टर रान ने कहा है कि भारत और इजराइल दोनों देश मिलकर भारत के मेहनतकश किसानों की समृद्धि और खुशहाली के लिए उन्नत कृषि संसाधनों तथा कृषि अनुसंधान एवं प्रशिक्षण के क्षेत्र में कार्य करेंगे। इसके बाद है राज्य स्तरीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार समारोह में प्रथम स्थान किस जिले ने प्राप्त किया है? तो ये किया है हिसार ने। हिसार जिले को ऊर्जा संरक्षण की दिशा में बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए प्रथम और द्वितीय पुरस्कार मिला है। वर्ष 2017-18 की अवधि के लिए ऊर्जा संरक्षण में सराहनीय कार्य करने पर राज्य स्तरीय प्रथम पुरस्कार जिंदल स्टेनलेस स्टील को प्रदान किया गया है। दूसरा पुरस्कार डीसीएम टेक्सटाइल को मिला है। इसके बाद है मिशन ओलंपिक इकाई ने किस खिलाड़ी को अमेरिका में एक महीने के प्रशिक्षण शिविर को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी गई है बजरंग पूनिया को। मिशन ओलंपिक इकाई ने हाल ही में पहलवान बजरंग पूनिया को संयुक्त राज्य अमेरिका में एक महीने के प्रशिक्षण शिविर की मंजूरी दे दी है। यह शिविर 4 दिसंबर 2020 से 3 जनवरी 2021 तक Cliff Keen wrestling club Michigan USA में 14 लाख रुपए की अनुमानित लागत पर होगा।
इसके बाद है अमेरिका के स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय ने हाल ही में विश्व के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की सूची जारी की है। इस सूची में जीजेयू के किन प्रोफेसर को शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है नरसिरी राम बिश्नोई को। यहाँ पर फोटो में भी आप इन्हें देख सकते हैं। पराली और कनक की तूड़ी से एथेनॉल बनाने समेत कई शोध के लिए जीजेयू के प्रोफेसर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किए गए हैं। उन्हें सन उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2020 तक के शोध प्रकाशन के आधार पर इस सूची में शामिल किया गया है। स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय ने 2019 तक के शोध पत्रों के प्रभाव के आधार पर वैज्ञानिकों को जो ये ग्रेड हैं ये दिए हैं। इसके बाद है हाल ही में चंडीगढ़ की पहली महिला एएसपी ट्रैफिक कौन बनी है? तो ये बनी है आईपीएस मनीषा चौधरी की फोटो आप देख सकते हैं। आईपीएस मनीषा चौधरी तीन आईपीएस में से चुनी गई थी। चंडीगढ़ में ट्रैफिक एएसपी का पद हरियाणा कैडर के अधिकारी के लिए सुरक्षित रखा जाता है। इसके लिए हरियाणा से तीन आईपीएस अफसरों के नाम भेजे गए थे। इनमें पानीपत की एएसपी मनीषा चौधरी के अलावा आईपीएस वीरेंद्र कुमार व आईपीएस सुरेंद्र पाल सिंह के नाम भी शामिल थे। करीब एक सप्ताह पहले केंद्रीय गृह मंत्रालय ने चंडीगढ़ में एएसपी सिक्योरिटी और ट्रैफिक पद के लिए आईपीएस मनीषा चौधरी का चयन किया था। इसके बाद है प्रदेश में यमुनानगर जिले का ऐसा कौन सा गांव है जिसकी तारीफ खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई? तो ये है बेड़ी गांव। यमुनानगर का एक ऐसा गांव है जिसकी तारीफ खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी करते हैं। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। यमुनानगर के बेड़ी गांव की खासियत ही कुछ ऐसी है कि हर किसी को ये गांव अपनी ओर खींचता है। ग्राम पंचायत बेड़ी जल संरक्षण की मिसाल भी बने हुए है। यहाँ दो एकड़ में बना फाइव पॉइंट सिस्टम पर आधारित तालाब पर्यटक स्थल से बिल्कुल भी कम नहीं लगता है। गांव की कोई नाली खुली नहीं है, निकासी के लिए पाइपलाइन दबाई गई है। इसके अलावा सुरक्षा के लिहाज से गांव में बत्तीस सीसीटीवी कैमरे, गली गली के अंदर सोलर लाइटें ऊर्जा संरक्षण का संदेश भी दे रही हैं। देश की सर्वश्रेष्ठ सौ महिलाओं में चुनी जा चुकी और छह बार मुक्केबाजी में विश्व चैंपियनशिप रही खिलाड़ी कौन है जो कि हाल ही में शादी करने जा रही हैं? तो ये हैं पिंकी जांगड़ा। यहाँ पर फोटो में भी आप इन्हें देख सकते हैं। देश की सर्वश्रेष्ठ सौ महिलाओं में चुनी जा चुकी राष्ट्रपति से सम्मानित छह बार की विश्व चैंपियन मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम को रिंग में चित कर चुकी हैं। हरियाणा के हिसार जिले की मुक्केबाज पिंकी जांगड़ा शादी करने जा रही हैं। उनकी शादी दिल्ली के योगेश शर्मा के साथ तय हुई है। हरियाणा के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री ने किस इंडियन रेड क्रॉस को श्रेष्ठ वृद्ध आश्रम के लिए एक लाख रुपए के प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये किया गया है इंडियन रेड क्रॉस पंचकुला।
सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री श्री ओम प्रकाश यादव ने दिव्यांगजन, वृद्धजन, नशा मुक्ति के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्तियों व संस्थाओं को 16 लाख रुपए की राशि के 42 राज्य स्तरीय पुरस्कार प्रदान किए हैं। राज्य मंत्री ने श्रेष्ठ वृद्ध आश्रम पुरस्कार के लिए इंडियन रेड क्रॉस पंचकुला को एक लाख का प्रथम पुरस्कार भी प्रदान किया है। हरियाणा के शिक्षा मंत्री ने दिव्यांगों के लिए ब्रेल लिपि में किस मासिक पत्रिका का विमोचन किया? तो ये किया गया स्पर्श मासिक पत्रिका। हरियाणा के शिक्षा मंत्री श्री कंवरपाल ने दिव्यांगों के लिए ब्रेल लिपि की मासिक पत्रिका स्पर्श का विमोचन किया है। उन्होंने राजकीय महाविद्यालय करनाल में हायर डीयू एचआरवाई के द्वारा स्थापित किए गए अष्टावक्र केंद्र का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से लोका लोकार्पण भी किया है। इसके बाद है हरियाणा में किसे पहली बार विशेष मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है सुनील कुमार गुलाटी को। राज्य सरकार ने सीनियर आईएएस अधिकारी सुनील कुमार गुलाटी को विशेष मुख्य सचिव बनाया है। वे उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, जबकि सरकार ने उन्हें किनारे कर उन्नीस सौ पिचासी बैच के आईएएस विजय कुमार को चीफ सेक्रेटरी बनाया था। प्रदेश में पहली बार विशेष मुख्य सचिव इन्हें नियुक्त किया गया है। गुलाटी अब अपने से जूनियर चीफ सेक्रेटरी के बजाय सीधे मुख्यमंत्री को रिपोर्ट करेंगे। गुलाटी अगले साल 30 अप्रैल को रिटायर होंगे। हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में एबिक केंद्र की पहली इन्वेस्टर्स मीट का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है H A U Haryana agriculture university. एबिक के द्वारा आयोजित की गई पहली इन्वेस्टर्स मीट कार्यक्रम की अध्यक्षता नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक राजीव महाजन ने की है, जबकि नाबार्ड मुंबई के मुख्य महाप्रबंधक देव आशीष पाड्डी विशिष्ट अतिथि भी थे। मुख्य अतिथि ने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसे उद्योग स्थापित करने पर किसान व लघु उद्योगों के परिवहन का खर्च भी घट जाएगा और मुनाफे में भी इसका इजाफा होगा। अब इन्वेस्टर भी एबिक से जुड़कर एग्री स्टार्टअप्स का सहयोग करेंगे। एबिक केंद्र की स्थापना वर्ष 2019 में की गई थी। इसके बाद है दिल्ली दूरदर्शन के उप महानिदेशक पद पर तैनात एम एस दुहन को चौथी बार अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। वे हरियाणा के किस स्थान से संबंधित हैं? तो वे संबंधित हैं नांगल गांव से। हरियाणा के किस जिले में हेरिटेज कॉरिडोर बनाने का फैसला लिया गया है? तो ये फैसला लिया गया है करनाल में। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में हेरिटेज कॉरिडोर बनाने का फैसला लिया गया है। बल्डी बाईपास पर श्रीमद् भगवद गीता द्वार से लेकर शहर के घंटाघर चौक तक कॉरिडोर बनाया जाएगा। करीब 200 साल पुरानी क्रिश्चियन सेमेट्री, ब्रिटिश काल में बना भवन, रिकॉर्ड रूम और विक्टोरिया मेमोरियल हॉल को नया लुक मिल जाएगा।
कर्ण गेट एरिया को व्हीकल फ्री जोन बनाया जाएगा ताकि लोग वाहन को घर से बाहर पार्क कर पैदल ही खरीदारी के लिए आ सकें। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल भवन शहर की महत्वपूर्ण विरासतों में से एक है। हरियाणा के कितने जिलों में स्टेट वैक्सीन स्टोर बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं चार। यह स्टोर कुरुक्षेत्र, रोहतक, हिसार और गुड़गांव में बने हैं। जब भी वैक्सीन बनकर तैयार होगी वह केंद्र सरकार से प्रदेश के स्टेट वैक्सीन स्टोर में सप्लाई होगी। यहाँ से इनके साथ लगते जिलों तक पहुंचाई जाएगी। सबसे पहले हेल्थ वर्कर्स, बुजुर्गों को, गंभीर बीमारी से पीड़ित लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। यह वैक्सीन एनएचएम के टीकाकरण अभियान वाले सिस्टम के अनुसार ही इन्हें दी जाएगी। इसके बाद है जानवरों से बीमारियां इंसानों में न फैलें, इसके लिए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कौन सा प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है? तो ये शुरू किया जा रहा है जेनेटिक डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम। जानवरों में इंसानों से, इंसानों में होने वाली बीमारियों का खतरा बढ़ रहा है। कोविड के फैलने के बाद अब इस पर मंथन भी शुरू हो चुका है। इसके तहत ही अब जेनेटिक्स डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग, पशुपालन विभाग व वाइल्ड लाइफ विभाग मिलकर इस कार्यक्रम को चलाएंगे। इसके तहत लोगों को बताया जाएगा कि पशुओं से किस तरह की बीमारी हो सकती है और उनसे किस तरह से बचा जा सकता है। पानीपत में किसानों को रेडियो पर खेती से संबंधित तकनीकी जानकारी देने के लिए कौन सा रेडियो स्टेशन शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है के वी के ओझा रेडियो स्टेशन। किसानों को खेती की नई नई तकनीक और आधुनिक जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए के वी के ओझा में बुधवार को कम्युनिटी रेडियो सेंटर का इनॉग्रेशन किया गया। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर समर सिंह ने इनॉग्रेशन करते हुए कहा कि रेडियो स्टेशन किसानों के लिए मील का पत्थर साबित होगा। इसके बाद है गुरुग्राम के किस गांव में श्री शीतला माता मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का निर्माण किया जाएगा? तो ये किया जाएगा खेड़की माजरा गांव में। तो इस मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के अंदर 650 बेड का अस्पताल बनाया जाएगा तथा 100 बेड क्षमता का जो ट्रामा सेंटर है वो बनाया जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पर आधुनिक सुविधाओं से लैस जो कॉलेज है वो भी बनाया जाएगा। चिकित्सीय शिक्षा के लिए यहाँ पर 250 सीटें होंगी। विद्यार्थियों के लिए हॉस्टल बनाया जाएगा और इसके साथ साथ स्टाफ के लिए आवासीय सुविधा भी यहाँ पर बनाई जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पर हीरो होंडा चौक से कैप्टन उमंग भारद्वाज चौक तक की सड़क की जो चौड़ाई है वो 30 मीटर से बढ़ाकर 60 मीटर कर दी जाएगी, यानी कि ये डबल हो जाएगी। इसके अलावा धनवापुर जो गुरुग्राम में है पिचहत्तर एम एल डी क्षमता तथा बहरामपुर में 90 एम एल डी क्षमता की दो टर्सरी ट्रीटमेंट यूनिट का निर्माण भी किया जाएगा। इसके अलावा सी पी आर के साथ साथ ड्रेन का निर्माण है वो भी यहाँ पर किया जाएगा।
इसके बाद है फतेहाबाद के किस गांव में प्राचीन हड़प्पा सभ्यता से संबंधित संग्रहालय बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा कुनाल के अंदर। सभ्यताओं से रूबरू होने की कड़ी में सबसे प्राचीन हड़प्पा पुरुष सभ्यता का पुरातात्विक स्थल कुनाल से भी जुड़ गया है। अब यहाँ की साइट पर म्यूजियम यानी कि संग्रहालय बनाया जाएगा। करीब सात हजार साल पुरानी सभ्यता के अवशेषों को समेटे इस स्थल पर संग्रहालय की मंजूरी मुख्यमंत्री मनोहर लाल के द्वारा ही दी गई थी। अपने प्रोजेक्ट की सीएम ने मंजूरी के बाद राज्य पुरातत्व विभाग ने इसका वैचारिक प्रारूप आर्किटेक्चर विभाग को भेज दिया है। कुनाल में पहली बार वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में पुरातात्विक खुदाई की गई थी। तब से अब तक अलग-अलग चरणों में बारह बार यहाँ पर खुदाई हो चुकी है। इसके बाद है हरियाणा का कौन सा जिला सरकारी स्कूलों में स्मार्ट कक्षाओं के जरिए पढ़ाई करवाने वाला पहला जिला बना है? तो ये बना है करनाल जिला। प्रदेश में करनाल पहला ऐसा शहर बना है जहां पर राजकीय स्कूलों में बच्चों को स्मार्ट क्लासरूम में शिक्षा मिलेगी। सीएम मनोहर लाल ने स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत स्मार्ट शिक्षा परियोजना का उद्घाटन किया है। स्कूलों में स्मार्ट क्लास के साथ साथ बिल्डिंग एज लर्निंग एंड के तहत कमरों की दीवारों पर विज्ञान व गणित जैसे विषयों के मॉडल बनाए गए हैं ताकि विद्यार्थी इन्हें देखकर सीख सकें। इस प्रोजेक्ट पर तीन पॉइंट छह सात करोड़ रुपए का बजट पास हुआ है। हाल ही में मत्स्य विभाग के सचिव का जिम्मा किन्हें सौंपा गया है? तो ये सौंपा गया है बलकार सिंह को। दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम के प्रबंधक निदेशक बलकार सिंह को मत्स्य विभाग के सचिव का जिम्मा सौंपा गया है। बलकार सिंह इससे पहले निदेशक मौलिक शिक्षा व डीसी पंचकुला में पदों पर कार्य कर चुके हैं। अंबाला के किस गांव में प्रदेश का पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज व अस्पताल बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा चंदपुरा के अंदर। प्रदेश का पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज और अस्पताल अंबाला के गांव चंदपुरा में सैंतीस करोड़ की लागत से बनाया जाएगा। शुक्रवार को नगर परिषद अंबाला कैंट ने आयुष विभाग को सात एकड़ के करीब जमीन ट्रांसफर कर दी है। अगले एक सप्ताह में होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज की फाइनल ड्राइंग तैयार हो जाएगी। जिला आयुर्वेदिक अधिकारी डॉक्टर सतपाल ने बताया है कि होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज के लिए सैंतीस करोड़ की राशि मंजूर है और ग्यारह एकड़ जमीन मंगलई गांव में मिल गई थी। इसके बाद है प्रदेश में सात सामुदायिक रेडियो स्टेशन को शुरू करने वाला पहला विश्वविद्यालय कौन सा बना है? तो ये बना है H A U Haryana agriculture university. Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय एक साथ सात सामुदायिक रेडियो स्टेशन स्थापित करने वाला देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बन गया है। कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने विश्वविद्यालय के विभिन्न कृषि विज्ञान केंद्रों में से एक साथ तीन सामुदायिक रेडियो स्टेशनों का विधिवत रूप से शुभारंभ किया है। कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने एक साथ जींद, पानीपत व कुरुक्षेत्र के कृषि विज्ञान केंद्रों पर इन स्टेशनों का उद्घाटन किया है। इससे पहले हिसार, झज्जर और रोहतक में पहले से सामुदायिक रेडियो स्टेशन भी चल रहे हैं।
दो दिवसीय वर्चुअल आठवीं अंतर्राष्ट्रीय मेडिकल साइंस एकेडमिक कॉन्फ्रेंस 2020 का आयोजन किस जिले में किया गया? तो ये किया गया रोहतक के अंदर। हेल्थ विश्वविद्यालय के कम्युनिटी मेडिसिन विभाग की ओर से दो दिवसीय वर्चुअल आठवीं अंतर्राष्ट्रीय मेडिकल साइंस एकेडमिक कॉन्फ्रेंस 2020 का आयोजन किया गया। इस कॉन्फ्रेंस के organising organising secretary doctor Ramesh Verma ने बताया है कि इस कॉन्फ्रेंस की थीम का विषय affordable health care challenge and future prospects रखा गया है। उन्होंने व्याख्यान देते हुए आत्मनिर्भर भारत पर भी फोकस किया है। उन्होंने कहा है कि अभी हमारे देश में जीडीपी का एक पॉइंट छः प्रतिशत ही हेल्थ केयर बजट पर खर्च किया जा रहा है। इसके बाद है हिसार जिले की किन दो पहलवान खिलाड़ियों का कुश्ती वर्ल्ड कप के लिए चयन हुआ है? तो ये हुआ है किरण गोदारा व निर्मला बोरा का। आप आप यहाँ पर इन दोनों की फोटो देख सकते हैं। हिसार जिले की पहलवान बेटी किरण गोदारा व निर्मला बोरा का कुश्ती वर्ल्ड कप के लिए चयन हुआ है। किरण गोदारा के कुश्ती कोच विष्णु ने बताया है कि सर्बिया में 12 से 18 दिसंबर को कुश्ती का वर्ल्ड कप आयोजन हो रहा है। इसमें सभी मुकाबले एकल होंगे। किरण गोदारा का पहला मुकाबला 15 दिसंबर को आयोजित होगा। शनिवार को पहलवान किरण गोदारा व निर्मला बोरा हिसार से सर्बिया के लिए रवाना होंगी। इसके बाद है 12 से 18 दिसंबर तक बेलग्रेड सर्बिया में होने वाली विश्व कुश्ती कप प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व मोकरा गांव के किस निवासी के द्वारा रेफरी के रूप में की जाएगी? तो ये की जाएगी सत्यदेव मलिक। अपने चयन पर खुशी जताते हुए सत्यदेव मलिक ने भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह का आभार प्रकट किया है। इसी गांव की पहलवान साक्षी मलिक का भी प्रतियोगिता के लिए चयन हुआ है। हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पचनंद सेवा सदन का शिलान्यास किस जिले में किया है? तो ये किया गया है फतेहाबाद के अंदर। सीएम मनोहर लाल ने रविवार को शहर के पचनंद सेवा ट्रस्ट की ओर से प्रस्तावित पचनंद सदन का शिलान्यास ऑनलाइन तरीके से किया है। चंडीगढ़ सीएम ऑफिस से ही सीएम ने फतेहाबाद में पचनंद सदन की जगह पर आयोजित कार्यक्रम में सभा को संबोधित करते हुए शिलान्यास किया। ये कार्यक्रम महामंडलेश्वर स्वामी धर्मदेव के सानिध्य के अंदर हुआ है। सीएम ने पचनंद सदन के निर्माण के लिए 21 लाख रुपए देने की भी घोषणा की। इस पच, पचनंद सदन के निर्माण पर लगभग 8 से 9 करोड़ रुपए की धनराशि खर्च की जाएगी। इसके बाद है केंद्र सरकार में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना तकनीकी विभाग में विशेष सचिव ज्योति अरोड़ा ने जूम ऐप के जरिए किनकी किताब का विमोचन किया? तो ये किया गया मनोहर लाल चावला की किताब का विमोचन। स्वास्थ्य विशेषज्ञ बुजुर्गों को तो अभी भी घर से बाहर न निकलने की सलाह दे रहे हैं। लॉकडाउन में यह एक बड़ी चुनौती थी। इस पर चुनौती को सुअवसर में बदला तिरासी वर्षीय बुजुर्ग सेक्टर 15 निवासी मनोहर लाल चावला ने। इन्होंने ऐसी स्थिति में अपनी एक किताब लिख डाली।
इसके बाद है किस यूनिवर्सिटी के कृषि वैज्ञानिकों ने गेहूं की डब्ल्यू एच बारह सत्तर उन्नत किस्म विकसित की है? तो ये विकसित की गई है H A U Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university के द्वारा। हिसार के कृषि वैज्ञानिकों ने गेहूं की डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर उन्नत किस्म विकसित की है। इस किस्म को भारत के उत्तर पश्चिम मैदानी इलाकों के लिए अनुमोदित किया गया है। डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर की औसत उपज पिचहत्तर पॉइंट आठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर और इक्यानवे पॉइंट पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर की संभावित उपज है। इसके बाद है हरियाणा के किस विश्वविद्यालय को Times Higher Education World University Subject Ranking 2021 में स्थान मिला है? तो ये स्थान मिला है गुरु जम्भेश्वर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय को। विश्व भर में एक हज़ार एक सौ उनचास विश्वविद्यालयों व शिक्षण संस्थाओं ने रैंकिंग के लिए आवेदन किया था। विश्वविद्यालय को the Times Higher Education World University Subject Ranking 2021 में फिजिकल साइंसेज विषय श्रेणी में 601 800 के बीच का रैंक बैंड मिला है। The Times Higher Education London के द्वारा जारी रैंकिंग में विश्वविद्यालय ने इस श्रेणी में तेईस पॉइंट एक से इकतीस पॉइंट छः स्कोर अर्जित किया है। इसके बाद है हरियाणा सरकार ने कब तक टीबी मुक्त प्रदेश करने का लक्ष्य रखा है? तो ये लक्ष्य रखा गया है 2025 तक। प्रदेश सरकार का 2025 तक टीबी मुक्त प्रदेश करने का लक्ष्य है। पानीपत जिले में पिछले साल के मुकाबले इस साल इक्कीस पॉइंट सत्तर फीसदी कम टीबी के केस मिले हैं। पिछले साल तीन हज़ार छह सौ सतासी केस मिले थे, जबकि इस बार दो हज़ार आठ सौ सतासी केस ही आए हैं। इस बार मास्क का प्रयोग करने से, करने से भी टीबी की रोकथाम के अंदर बहुत कमी आई है। निक्षय पोषण योजना के तहत अभी तक बयालीस लाख छिहत्तर हजार रुपये लोगों को उनके खाते के अंदर दिए जा चुके हैं। स्थानीय सरकारी अस्पताल में सीबी नेट मशीन भी लगाई गई है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में कैंसर टर्सरी सेंटर का निर्माण किया जाएगा? तो ये किया जाएगा अंबाला के अंदर। टर्सरी सेंटर में अमेरिका सहित यूरोपियन देशों के लगभग 27 करोड़ की लागत से तीन आधुनिक मशीनें अंबाला के केसरी टर्सरी सेंटर में लगाई जानी है, इस जिसमें सीटी सिम्युलेटर्स अमेरिका से अंबाला पहुंच चुकी है। इस मशीन में कैंसर रोगियों की बीमारी की सटीक जानकारी मिलेगी। इससे रेडियोथेरेपी प्लानिंग करने में चिकित्सकों को भी आसानी होगी। मरीज के बीमारी का डायग्नोसिस करने में चिकित्सक को सहायता भी मिल सकेगी। सिटी सिमुलेटर मशीन से एक मरीज की जांच करने में करीब 45 मिनट का समय लगेगा। इस तरह कुल मिलाकर 8 घंटे के शिफ्ट में करीब 8 मरीजों की जांच हो सकेगी। Kesari tertiary centre sorry cancer tertiary centre के निर्माण पर पैंसठ करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं।
इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में पहला थैला बैंक स्थापित किया गया है? तो इसका उत्तर जानने से पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे पर ऑल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है आपको मिल सके सबसे पहले। तो इसका आंसर है गुरुग्राम के अंदर। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में गुरुग्राम को पहले पायदान पर लाने के उद्देश्य से नगर निगम ने गुरुग्राम में पहले थैला बैंक का शुभारंभ किया है। हालांकि यह पिछले साल बासठवें स्थान पर रहा था। थैला बैंक का उद्घाटन पूर्व निगम पार्षद दलीप साहनी के द्वारा किया गया है। इसके साथ 20 से ज़्यादा महिलाएं जुड़ी हुई हैं जो विभिन्न बाजारों व क्षेत्रों में कपड़े के थैले उपलब्ध करवा रही हैं। यहाँ पर तीन रुपये से लेकर बीस रुपये तक के थैले उपलब्ध करवाए जाएंगे। थैला बैंक में कोई भी व्यक्ति अपने घर से पुराने कपड़े एवं प्लास्टिक की बोतल देकर कपड़े के थैले प्राप्त कर सकता है। इसके बाद है हाल ही में हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन इंटरेक्शंस प्रोग्राम का आयोजन किया गया? तो ये किया गया G J U Guru Jambheshwar university. Guru Jambheshwar विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के हरियाणा स्कूल ऑफ बिजनेस के एमकॉम और एमबीए के प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए एमकॉम व एमबीए के सीनियर्स ने दो दिवसीय ऑनलाइन इंटरेक्शंस प्रोग्राम का आयोजन किया। एमकॉम व एमबीए के फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स ने हरियाणा स्कूल ऑफ बिजनेस के निदेशक प्रोफेसर करमपाल नरवाल व डॉक्टर दलबीर सिंह की देखरेख में यह प्रोग्राम किया है। हरियाणा स्कूल ऑफ बिजनेस मुख्य रूप से अपनी विभिन्न शैक्षणिक प्रक्रियाओं के दौरान व्यावसायिक शिक्षा के सभी सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों पहलुओं के मद्देनजर अपने सभी छात्रों को एक अच्छा इंसान बनाने और एक सफल पेशेवर बनाने पर पूर्ण केंद्रित है। इसके बाद है हरियाणा के किस गांव में मिले उपकरणों पर शोध से यह खुलासा हुआ है कि विश्व की सबसे पुरानी एवं बड़ी सिंधु घाटी सभ्यता के अधिकतर लोग मांसाहारी थे? तो ये खुलासा हुआ है राखीगढ़ी से। राखीगढ़ी में मिले उपकरणों पर मिले शोध से यह खुलासा हुआ है कि विश्व की सबसे पुरानी एवं बड़ी सिंधु घाटी सभ्यता के अधिकतर लोग मांसाहारी थे। इसके साथ ही वे दूध का भी सेवन करते थे। राखीगढ़ी सिंधु कालीन सभ्यता के प्रमुख स्थलों में से शुमार था। हरियाणा का कौन सा जिला लिंगानुपात में पहले नंबर पर है? तो ये है पानीपत जिला। पानीपत को आज नौ सौ बावन का लिंग अनुपात का आंकड़ा प्राप्त हुआ है। सीएमओ ने कहा है कि भ्रूण हत्या इस ईश्वर और इंसान दोनों के प्रति विश्वासघात ही नहीं बल्कि जघन्य अपराध भी है। इसीलिए महिला सशक्तिकरण के लिए सभी प्रबुद्ध नागरिकों को और अधिक सहयोग करना होगा ताकि महिला सशक्तिकरण को एक राष्ट्रीय अभियान का रूप दिया जा सके। उन्होंने कहा है कि भारतीय महिलाओं ने भले ही प्रत्येक क्षेत्र में विश्व स्तर पर भी अपनी प्रतिभा का लोहा बनवाया हो, हाल ही में हरियाणा के किस जिले में ई संजीवनी ओपीडी सिस्टम लागू की गई है? तो ये की गई है पानीपत के अंदर। नागरिकों को उनके घर पर ही टेलीमेडिसिन के माध्यम से ई संजीवनी ओपीडी से फ्री चिकित्सा सुविधा देने के लिए ई संजीवनी ओपीडी सिस्टम लागू किया गया है। इस योजना के तहत चिकित्सा विशेषज्ञों व डॉक्टरों का समूह बनाया गया है, जिसके तहत रोगी को घर पर ही मुफ्त स्वास्थ्य परामर्श उपलब्ध करवाया जाता है। इस सेवा का लाभ लेने के लिए नागरिकों को अपने स्मार्टफोन से रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, जिसके बाद वीडियो कॉलिंग या वेब कैमरे के जरिए रोगी से चिकित्सीय बात करके उचित दवाई बताएंगे। इसके बाद है हाल ही में हरियाणा के किस जिले में प्रदेश स्तरीय कला उत्सव का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया गुरुग्राम में। 15 दिसंबर को शास्त्रीय और लोक गायन, शास्त्रीय व लोक वाद्य संगीत व नृत्य में सभी लड़कियों की प्रस्तुति होगी। इसकी खास बात यह होगी कि सभी कलाकार अपने जिलों के एक एक सेंटर को परफॉर्म करेंगे और कुरुक्षेत्र में बैठा निर्णायक मंडल कलाकारों की प्रतिभा का फैसला करेंगे। जैकबरपुरा स्थित गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल में राज्य स्तरीय इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसके बाद है भारतीय जनता पार्टी के किस वरिष्ठ नेता का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये हुआ है सत्यदेव सिंह का। फोटो में भी आप इन्हें देख सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और गोंडा व बलरामपुर से लोकसभा सांसद रहे सत्यदेव सिंह का निधन हो गया है। सत्यदेव सिंह उन्नीस सौ सतहत्तर में गोंडा लोकसभा क्षेत्र से जनता पार्टी के टिकट पर सांसद बने थे। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे और छियानवे में भाजपा से चुनाव लड़ा और बलरामपुर संसदीय सीट से लोकसभा सांसद बने। वह 1980 से 1985 तक भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे थे। इसके बाद है गोवा में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में हरियाणा के किस निर्माता निर्देशक की डॉक्यूमेंट्री बिफोर I die नामित हुई है? तो ये नामित हुई है नकुल देव की। गोवा में 16 से 24 जनवरी को आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में हरियाणा के निर्माता निर्देशक नकुल देव की डॉक्यूमेंट्री बिफोर I die नामित हुई है। यह हरियाणा की पहली ऐसी डॉक्यूमेंट्री है जिसे रोहतक के रहने वाले निर्माता नकुल देव ने यहीं की पृष्ठभूमि पर फिल्माया है। इसके बाद है हरियाणा टूरिज्म की ओर से आयोजित national level golden triangle cycling events में किन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है? तो ये क्या है? आयुष्मान। हरियाणा टूरिज्म की ओर से आयोजित national level golden triangle cycling event में पानीपत के आयुष्मान मलिक ने 823 किलोमीटर का सफर तय समय से 5 घंटे पहले 33 घंटे में पूरा कर दूसरा स्थान पाया है। इस इवेंट में देश के अलग-अलग राज्यों से आए 40 प्रतिभागियों ने भाग लिया था।
इसके बाद है हरियाणा के किस जिले ने हर घर नल से जल जिला का खिताब हासिल किया है? तो ये हासिल किया है अंबाला और पंचकुला ने। पंचकुला व अंबाला ने जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण घरों में शत प्रतिशत नल कनेक्शन के साथ हर घर नल से जल जिला का खिताब हासिल किया है। इस मिशन का लक्ष्य वर्ष 2024 तक हर ग्रामीण घर तक पाइप से पानी के कनेक्शन के माध्यम से सतत पेयजल की पहुंच सुनिश्चित करना है। पंचकुला अपने चार ब्लॉक पिंजौर, रायपुररानी, मोरनी और बरवाला में चौंतीस हजार चार सौ तैंतीस घरेलू नल कनेक्शन के साथ ग्रामीण घरों में शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला प्रदेश का पहला जिला बन गया है। इसके बाद है प्रदेश के कितने आंगनवाड़ी केंद्रों को प्ले स्कूल में बदला जाएगा? तो ये बदला जाएगा एक हज़ार एक सौ पैंतीस आंगनवाड़ी केंद्रों को। सरकार प्रदेश में 1135 यानी कि 1135 आंगनवाड़ी केंद्रों को प्ले स्कूल में बदलने जा रही है। इसमें झज्जर जिले के 50 आंगनवाड़ी केंद्र शामिल किए गए हैं जो प्ले स्कूल बनेंगे। इसके लिए शिक्षा विभाग से भी सहयोग मांगा गया है। प्ले स्कूल में तब्दील तब्दील होने वाली अधिकतर आंगनवाड़ी केंद्रों को वहां के सरकारी स्कूलों में शिफ्ट किया जाएगा। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले के छात्र अग्रिम ने दो किताबें लिखकर जिले और प्रदेश ही नहीं देश भर में ख्याति प्राप्त कर ली है? तो ये की है यमुनानगर के छात्र ने। यहाँ पर फोटो में भी इन्हें देख सकते हैं, यही है अग्रिम। छठी से छात्र अग्रिम ने 10 वर्ष की उम्र में एक नहीं दो किताबें लिखी हैं, जिसे देशवासियों ने तो पसंद किया ही, अब विदेशों के लोगों को भी यह यह पुस्तक काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। यही नहीं, अग्रिम की दोनों पुस्तकें बैब्रो इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड के लिए चयनित की गई हैं। अग्रिम ने एडवेंचर ऑफ थ्री फेडर्स और द इनविलेंसिबल चाइल्ड्स शीर्षक की दो पुस्तकें लिखी हैं। हाल ही में हरियाणा के इक्कीस जिले में प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना के अंतर्गत महिलाओं को सम्मानित किया गया है। तो ये किया गया है गुरुग्राम में। महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तथा प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना के अंतर्गत कार्यक्रम आयोजित किए गए। इन कार्यक्रमों में लिंगानुपात में सुधार लाने तथा प्रधानमंत्री मातृत्व योजना की जानकारी जन जन तक पहुंचाने के क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने वाली महिलाओं को सम्मानित किया गया। इस योजना के तहत तेईस आंगनवाड़ी वर्करों व सुपरवाइजरों को भी सम्मानित किया गया। इसके बाद है पूरे देश में जल्द ही 112 इमरजेंसी नंबर शुरू किया जाएगा। हरियाणा में इसकी शुरुआत किन जिलों से की जाएगी? तो इसकी शुरुआत की जाएगी पंचकुला व गुरुग्राम से। Emergency response support in service के तहत पूरे देश में एक ही इमरजेंसी नंबर होगा। जैसे अमेरिका में 911 है, वैसे ही भारत में अब 112 नंबर होगा। इस नंबर की हरियाणा में शुरुआत गुड़गांव और पंचकुला से आगामी 26 जनवरी से की जाएगी। इसके बाद धीरे धीरे सभी जिलों में इसकी शुरुआत कर दी जाएगी और इसे प्रदेश के सभी जिलों में 31 मार्च तक लागू करने की योजना बनाई गई है।
यह बात शनिवार को आरटीसी भोंडसी के दीक्षांत समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे डीजीपी मनोज यादव के द्वारा दी गई। इसके बाद है, हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने C C S H A U e library app को लॉन्च किया है? तो ये किया है एच ए यू यूनिवर्सिटी ने। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार की नेहरू लाइब्रेरी में मौजूदा ई संसाधनों की जानकारी मोबाइल ऐप से उपलब्ध कराने के उद्देश्य से विश्वविद्यालय ने C C S H A U e library app को लॉन्च किया है। विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने एक वेबिनार के दौरान ऑनलाइन माध्यम से C C H S H A U e library app को लॉन्च किया है। इस वेबिनार का मुख्य विषय मोबाइल ई लाइब्रेरी ऐप के माध्यम से ई संसाधनों का उपयोग व जागरूकता प्रदान करना था। इसी के साथ ही चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय मोबाइल ऐप के माध्यम से लाइब्रेरी की सुविधा प्रदान करने वाले टॉप कृषि विश्वविद्यालयों में शामिल हो गया है। इसके बाद हरियाणा के किस जिले में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है गुरुग्राम के अंदर। कौशल भारत ने national institute of solar energy Gurugram Haryana के परिसर में पावर सेक्टर में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया है। केंद्र का उद्घाटन करते हुए कौशल विकास राज्य मंत्री राजकुमार सिंह ने कहा है कि भारत आर्थिक विकास में तेजी लाने, ऊर्जा सुरक्षा में सुधार लाने और जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों को भी कम करते हुए ऊर्जा की पहुंच में सुधार करने के लिए अक्षय ऊर्जा की ओर तेजी से कदम बढ़ा रहा है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में स्कोडा तकनीक के तहत छह जल शोधन संयंत्र बनाने का निर्णय लिया गया है? तो ये लिया गया है रोहतक के अंदर। स्कोडा तकनीक पर बने ये छह नए जल शोधन संयंत्र पूरी तरह से ऑटोमेटिक मोड पर काम करेंगे। पेयजल आपूर्ति की क्षमता भी पाँच करोड़ एमएलडी से ज़्यादा होगी। पूरे शहर के साथ नगर निगम सीमा में शामिल किए गए सात गांवों में भी अब पेयजल आपूर्ति क्षमता दोगुनी हो जाएगी। अब ग्रामीण इलाकों में 70 की बजाय मानक के अनुसार 135 लीटर प्रति व्यक्ति पीने के पानी की आपूर्ति की जा रही है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में integrated command and control centre स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा करनाल के अंदर। स्मार्ट सिटी के महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट आईसीसीसी की स्थापना का कार्य लगभग पूरा हो गया है। यह सेंटर शहर के सेक्टर 12 स्थित नगर निगम के नए भवन में दूसरे तल पर बनाया गया है। इसमें सभी जरूरी उपकरणों की इंस्टॉलेशन कर दी गई है। फंक्शनल होने के लिए टेस्टिंग भी चल रही है। सेंटर में विद्युत सप्लाई के लिए ट्रांसफार्मर भी लगाया जा चुका है। पूरे शहर में चौक चौराहों पर लगे कैमरे आईसीसीसी से जुड़े होंगे। इसके बाद है हरियाणा की किस झील को पिकनिक स्पॉट के स्पॉट के रूप में विकसित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कर्ण झील को।
इसे पिकनिक स्पॉट के रूप में डेवलप्ड किया जाएगा। इसकी एक पॉइंट छब्बीस किलोमीटर क्षेत्र की परिधि को विकसित कर आकर्षक बनाया जाएगा। महाभारत के दृश्यों वाली मूर्तियों दर्शकों को इतिहास से साक्षात्कार यहाँ पर करवाएगी। कर्ण लेक के मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर को आधुनिक ढंग से डेवलप करके पर्यटकों के अनुकूल बनाया जाएगा। इसमें साइनेज, पाथवे, लाइटिंग व साइकिल ट्रैक भी बनाए जाएंगे। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा के किस जिले की तीन बेटियों ने एशिया यूनिवर्स फैशन शो में अवार्ड अपने नाम किए हैं? तो ये किए हैं करनाल की तीन बेटियों ने। यहाँ पर फोटो में भी आप इन तीनों को देख सकते हैं। इंपीरियल गिलिटीज ने Shan e Hindustan pride of nation mister Mrs व मिस्टर एशिया यूनिवर्स 2020 के अंतर्राष्ट्रीय स्तर का फैशन शो चंडीगढ़ में आयोजित किया गया। करनाल की तीन बेटियां राजी हंजराहा ने Mrs Asia Universe international best talent category में अवार्ड जीता है। इसके साथ ही मिस कैटेगरी में आंचल बत्रा को मिस एशिया यूनिवर्स 2020 और बेस्ट स्माइल का अवार्ड भी दिया गया। इसके बाद है, प्रदेश में सबसे पहले किस जिले के सिविल अस्पताल में कोरोना वैक्सीन का जो स्टोर है वो रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा पानीपत के अंदर। पानीपत में जनवरी के आखिरी सप्ताह तक कोरोना वैक्सीन आने की उम्मीद है। पानीपत के सिविल अस्पताल के बेसमेंट में कोरोना वैक्सीन को जो स्टोर है वो किया जाएगा, जिसके लिए हाल ही सफाई जो है, साफ सफाई है वो भी वहाँ पर की जा चुकी है। वैक्सीन स्टोर करने के लिए सिविल अस्पताल को सात रेफ्रिजरेटर मिल चुके हैं। इसके बाद है, हरियाणा के किस जिले की बॉक्सर मनीषा ने जर्मनी में आयोजित मुक्केबाजी विश्व कप में सत्तावन किलो भार वर्ग में गोल्डन मेडल गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता है कैथल की मुक्केबाज ने। कैथल की होनहार बॉक्सिंग खिलाड़ी मनीषा मोन ने जर्मनी में आयोजित बॉक्सिंग प्रतियोगिता के सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में देश की झोली में सोना डालने का काम किया है। यह बॉक्सिंग का दूसरा गोल्ड मेडल है। इससे पूर्व पुरुष वर्ग की बॉक्सिंग में रोहतक के अमित पंघाल ने भी सोने पर कब्जा किया है। इसके बाद है, प्रदेश का ग्यारहवां नगर निगम कौन सा बना है? तो ये बना है मानेसर। हरियाणा मंत्रिमंडल की बैठक बुधवार को चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में हुई थी। इस बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। बैठक के बाद मंत्री मंत्रिमंडल के निर्माण के बारे में जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री ने बताया कि मीटिंग में सैंतीस एजेंडे रखे गए और इनमें कई मुख्य एजेंडों पर भी मोहर लगाई गई है। इसी मीटिंग में मानेसर को प्रदेश का ग्यारहवां नगर निगम बनाने का फैसला भी लिया गया। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा के किस बॉक्सिंग खिलाड़ी को इंटरनेशनल एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सूरज रोहिला को।
Anti corruption foundation of India एवं ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल फेडरेशन द्वारा 20 दिसंबर को करनाल में इंटरनेशनल एक्सीलेंस अवार्ड 2000 अवार्ड समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें जुलाना क्षेत्र के फतेहगढ़ गांव के बॉक्सिंग खिलाड़ी सूरज रोहिला को इंटरनेशनल एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया। सूरज रोहिला राज्य और राष्ट्रीय स्तरीय बॉक्सिंग खिलाड़ी हैं, पहले भी इनको काफ़ी पुरस्कार मिल चुके हैं। हाल ही में हरियाणा के कितने जिलों में नई माइक्रो इरिगेशन योजना शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है तीन जिलों के अंदर। किसान हित में हरियाणा सरकार ने एक और कदम उठाया है। पानी से वंचित खेतों में पानी पहुंचाने के उद्देश्य से नई माइक्रो इरिगेशन योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत प्रदेश के भिवानी, दादरी व महेंद्रगढ़ जिलों को शामिल किया गया है। सिंचाई यंत्र पर 80 प्रतिशत की सब्सिडी भी दी जाएगी। इसके बाद है मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश में कहां से कहां तक का सफर रैपिड कॉरिडोर के तहत तय करने की मंजूरी दे दी है। तो ये दी है पानीपत से दिल्ली तक। अब पानीपत से नई दिल्ली का सफर सिर्फ 45 मिनट में पूरा होगा। रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम पर मनोहर मंत्रिमंडल ने मुहर लगा दी है। रैपिड परियोजना के लिए चार हज़ार छह सौ निन्यानवे करोड़ रुपए प्रदेश सरकार को देगी। इसके बाद है हरियाणा में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में कितने देशज खेलों को शामिल करने की मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी गई है चार खेलों को। मंत्रालय ने हरियाणा में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में गटका और कलारी पट्टे सहित चार देशज खेलों को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। इसमें शामिल किए गए दो अन्य खेल मलखंब और थांग ता है। इस फैसले के बारे में खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा है कि भारत में स्वदेशी खेलों की समृद्ध विरासत है और खेल मामला मंत्रालय की प्राथमिक इन खेलों को संरक्षित, बढ़ावा और लोकप्रिय बनाने की है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत साल 2018 में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के रूप में हुई थी। इसके बाद है हाल ही में हरियाणा विधानसभा के द्वारा कौन सा विधेयक पारित किया गया है? तो ये पारित किया गया है हरियाणा ग्रुप सी कर्मचारी विधेयक 2020। हरियाणा मंत्रिमंडल समूह की बैठक में हरियाणा ग्रुप सी कर्मचारी विधेयक 2020 पारित किया गया है। इसके तहत राज्य सरकार के सभी कर्मचारियों को पदोन्नति के समान अवसर उपलब्ध कराने और एक विभाग से दूसरे विभाग में कर्मचारियों के स्थानांतरण के लिए समान कार्यालय के लिए स्वीकृति भी दी गई है। हरियाणा के सरकारी विभागों के ग्रुप सी कर्मचारियों को अब पदोन्नति के लिए वर्षों इंतजार नहीं करना पड़ेगा। उनके लिए कॉमन कैडर का गठन होगा और पदोन्नति के अवसर भी समान मिलेंगे। साथ ही उनका तबादला भी एक समान कार्यालय के दौरान ही होगा।
इसके बाद है हरियाणा का कौन सा जिला दो नगर निगम वाला प्रदेश का पहला जिला बन गया है? तो ये बन गया है गुरुग्राम। गुरुग्राम जिला दो नगर निगम वाला प्रदेश का पहला जिला बन गया है। मानेसर नगर निगम में साथ लगते उनतीस गांवों को शामिल किया गया है। इसके अलावा जिले में तीन नगर पालिका व एक नगर परिषद के साथ साथ 170 ग्राम पंचायतें भी शामिल हैं। मानस मानेसर की पहचान इंडस्ट्रियली क्षेत्र की है, जहां छोटे बड़े करीब सात हजार उद्योग लगे हुए हैं। वर्तमान सीमाओं के अनुसार इस नए निगम का कुल क्षेत्रफल 124.32 वर्ग किलोमीटर होगा। हाल ही में एचएयू में चौधरी चरण सिंह की कौन सी जयंती बनाई गई? तो ये बनाई गई 118वीं जयंती। एचएयू में देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की 118वीं जयंती पर वर्चुअल किसान दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। यह वर्चुअल किसान दिवस किसान नेता एवं पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के जन्मदिवस की यादगार के रूप में बनाया जा रहा है। एचएयू के कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने कहा है कि विश्वविद्यालय के द्वारा विकसित नई नई विभिन्न फसलों की किस्मों व तकनीकों का जो तकनीकों का ही जो नतीजा है, राज्य में गेहूं का उत्पादन छः गुना, चावल का आठ गुना, कपास का तीन गुना और तिलहन फसलों का उत्पादन पाँच गुना बढ़ गया है। वैज्ञानिकों ने फसलों, फलों, सब्जियों व चारे का अधिक उत्पादन देने वाली रोगरोधी व कम समय में पककर तैयार होने वाली लगभग दो सौ अट्ठासी किस्मों का भी विकास किया है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले को लाल डोरा मुक्त गांव के लिए राज्य स्तरीय अवार्ड मिला है? तो ये मिला है करनाल को। लाल डोरा मुक्त गांव के लिए करनाल को राज्य स्तरीय अवार्ड मिला है। मॉडर्न रिकॉर्ड रूम के लिए जींद, शिक्षित हरियाणा के लिए Faridabad, RTO driving licence test और स्लॉट सिस्टम के लिए अंबाला, ई समर्थन के लिए कुरुक्षेत्र, मिशन चहक के लिए हिसार को प्रदेश में पहला स्थान मिला है। इसके बाद है हरियाणा के इक्कीस जिले के घुड़सवार खिलाड़ी जयवीर ने जूनियर नेशनल इक्वेस्ट्रियन चैंपियनशिप में दो गोल्ड मेडल जीते हैं। तो ये जीते हैं करनाल के घुड़सवार खिलाड़ी जयवीर ने। करनाल के 14 वर्षीय घुड़सवार खिलाड़ी जयवीर मक्कड़ ने दिल्ली में आयोजित जूनियर नेशनल इक्वेस्ट्रियन चैंपियनशिप में घुड़सवारी खेल प्रतियोगिता में दो गोल्ड मेडल हासिल कर करनाल जिले का नाम पूरे भारत में रोशन किया है। इसमें एक व्यक्तिगत जंपिंग व एक बार टीम में रहकर गोल्ड जीता है। इसके बाद है फरीदाबाद की किस कलाकार को हाल ही में अटल सम्मान से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया आन को। यहाँ पर फोटो में आमिनी आप देख सकते हैं। हाल ही में 24 दिसंबर को दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित समारोह में आन पराशर को अटल सम्मान से पुरस्कृत किया गया। आन इन्हीं का नाम है जो आप फोटो में यहाँ पर देख रहे हैं। एपीजे स्कूल की छात्रा हैं आन। ये फरीदाबाद के सेक्टर 16 से ताल्लुक रखती हैं।
इसके बाद है हरियाणा के किस गांव को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा राखीगढ़ी गांव को। हड़प्पाकालीन संस्कृति को लेकर राखीगढ़ी काफ़ी महत्वपूर्ण साइट है। इसी वजह से केंद्र सरकार ने इसको आइकॉनिक साइट घोषित किया हुआ है। इस साइट को पर्यटन के रूप में विकसित करने की योजना पर काम किया जा रहा है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर अजय यादव व डिप्टी डायरेक्टर संजय मंजूल ने राखीगढ़ी का दौरा किया है। उन्होंने टीलों पर पहुंचकर सभी उन चीज़ों का निरीक्षण किया है जो कि आने वाले पर्यटकों को लुभा सकेंगी। सभी टीलों पर ऐसी फोटो डिस्प्ले की जाएंगी जो कि खुदाई के दौरान इन टीलों से निकली थी। इसके बाद है खेल विभाग ने सरकारी कोच पर नज़र रखने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया गया है नज़र ऐप। खेल विभाग ने अब सरकारी कोच पर नज़र रखने का इंतजाम कर लिया है। विभाग ने नज़र नाम का ऐप लॉन्च किया है जिसके जरिए हेड ऑफिस में मौजूद डायरेक्टर, ज्वाइंट डायरेक्टर और डीएसओ किसी भी वक्त ऐप पर खिलाड़ियों को ट्रेनिंग दे रहे कोच को देख सकते हैं। यह ऐप सभी सरकारी कोच के फ़ोन में इंस्टॉल किया जाएगा। तो ये थे दोस्तों आज के हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चंस और पूरे महीने के मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन थे। अगर आपने ये सभी रिवीजन कर ली हैं तो समझिए आपका जो टेस्ट है लगभग क्रैक हो जाएगा। करंट अफेयर के कोई भी क्वेश्चंस हैं वो आपको बाहर से नहीं मिलेंगे, लगभग यहीं से मिल जाएंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आप पिछले महीनों के भी वीडियो दोहराना चाहते हैं या फिर उन्हें Pdf के रूप में डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए कल मिलेंगे ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।